Hello everyone, Shivshakti channel में आप सबका स्वागत है। आज जो मैं वीडियो बनाऊंगी वो इनर वर्क के ऊपर बनाऊंगी। बहुत से लोगों के कमेंट आ रहे थे और रिक्वेस्ट भी आ रही थी कि मैम आखिर इनर वर्क क्या है। ये वो लोग हैं जिनकी अभी अभी अवेकनिंग हुई, हुई है या जो न्यू अवेकन सोल हैं, ठीक है। तो जो अभी अभी जर्नी में आए हैं उनको इनर वर्क नहीं समझ में आ रहा है, तो थोड़ा सा मैं वो आपको बताना चाहूँगी। देखिए, इनर वर्क जो है अपने अंदर झांकने की ज़रूरत है। सबसे पहले ये जो जर्नी है, आपको बाहर कुछ नहीं देखना है कि बाहर क्या हो रहा है, आपको अंदर देखना है। बाहर जो कुछ भी हो रहा है एक तरीके से वो सब इल्यूज़न है। आप अभी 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 सेपरेशन में आए हो, आप सेपरेट हो अपने पर्सन से और आप बहुत ही ज़्यादा फियर को फेस कर रहे हो, बहुत ही ज़्यादा पैनिक हो रहे हो। मैं अपना पर्सन खो दूंगी या वो कहीं और चले जाएंगे या वो थर्ड पार्टी में चले जाएंगे, मैं उन्हें इग्नोर करूँ करूँगी तो उनके अंदर से मेरे लिए लव ख़त्म हो जाएगा। तो आप अगर ऐसा सोच रही हैं तो आप प्लीज़ ये सब चीज़ें अपने माइंड से निकाल दें, क्योंकि ऐसा होता है जब आप शुरू शुरू में जर्नी में आते हो, आपके दिमाग में इतने सारे क्वेश्चंस चलते हैं, डाउट आते हैं, फियर आते हैं, इनसिक्योरिटी इतनी ज़्यादा होती है कि आप इतना डर जाते हो, घबरा जाते हो, ठीक है। और वहाँ पे अगर कुछ भी ज़रूरत होता है करने के लिए तो वो होता है इनर वर्क, राइट। अब हम अपने थॉट को तो नहीं रोक सकते हैं, चाहे वो निगेटिव हो चाहे वो पॉजिटिव हो। पॉजिटिव थॉट तभी आते हैं जब अपने माइंड से आप निगेटिविटी को पूरी तरीके से रिलीज़ कर देते हैं। अपने आपने जो सबकॉन्शियस माइंड में निगेटिविटी भर रखी है वो जब तक रिलीज़ नहीं होती है तब तक आप बैलेंस नहीं हो पाते हो। तो इसके लिए आपको इनर वर्क करना होता है। इनर वर्क करने के लिए आपको बाहर झांकने की ज़रूरत नहीं है, बाहर दूसरों को देखने की ज़रूरत नहीं है, बाहर लोगों को ब्लेम करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही लोगों को समझाने की कुछ ज़रूरत है। अगर किसी को समझाना है तो आप खुद को समझाएं, अपने आप में झांक कर देखें आखिर आपके अंदर कमी क्या है। जो आपके अंदर कमी होगी वही आपको दूसरों में नज़र आएगी। अगर आपके अंदर गुस्सा बहुत है तो आप दूसरों में भी बहुत गुस्सा देखेंगे। आपके अंदर अगर हेट की एनर्जी है तो आप दूसरों में भी हेट की एनर्जी देखेंगे। लोग आपको भी बोलेंगे। अगर आप दूसरे से बोलते हो कि ये पर्सन बहुत गलत है, ये लोगों को माफ़ नहीं कर पाता है या इसके अंदर गुस्सा बहुत है, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें आपके अंदर भी होंगी। आप नोटिस कीजिएगा, आप अपने आप को तो बचा रहे हैं बट दूसरे को ब्लेम कर रहे हैं इन बातों के लिए कि ये पर्सन सामने वाला गलत है, ठीक है। तो आप तभी दूसरे को जज कर सकते हैं जब आप खुद गलत होते हैं। आप जैसे होंगे वैसा ही दूसरा आपको दिखेगा। आप अगर सही होंगे तो सामने वाले को सही जज करेंगे, आप अगर गलत होंगे तो सामने वाले को गलत जज करेंगे, ठीक है।
तो इनर वर्क में आपको कुछ नहीं देखना है बाहर क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, आपको खुद से बातें करनी है, खुद से कनेक्ट होना है, अपनी सोल से कनेक्ट होना है और इन सब चीज़ों से कनेक्ट होने के लिए आपको मेडिटेशन बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो न्यू अवेकन सोल हैं तो वो लोग इस टाइम अगर सबसे पहले कुछ करना चाहते हैं तो आप ओम मेडिटेशन ज़रूर कीजिए, पाँच से दस मिनट कीजिए। अगर अभी अभी अवेकनिंग हुई है तो आप पाँच मिनट ही कीजिए और धीरे धीरे जैसे जैसे आप जर्नी में बढ़ जाएँ आप ज़्यादा टाइम दे सकते हैं, पंद्रह मिनट कर सकते हैं ओम मेडिटेशन, जो कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होता है। इससे आपका माइंड काम होता है, जो भी आपके माइंड में निगेटिविटी होती है वो कहीं ना कहीं रिलीज़ हो जाती है, आप पॉजिटिव रहते हो, आपको पॉजिटिव थॉट आते हैं, आप रिलैक्स रहते हैं, ठीक है। जो अभी अभी इस जर्नी में आए हैं उनको ये ओम मेडिटेशन ज़रूर करना चाहिए और क्या करना चाहिए वो मैं आगे आपको वीडियो में बता दूँगी, ठीक है। आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ, जैसे कि आपका एक घर है, ठीक है, आपने घर लिया है और उसको बाहर से ही सिर्फ वाइट वॉश करा लिया है, बहुत चमक रहा है आपका घर, बट आपको ये भी पता है कि ये बाहर से तो बहुत चमक रहा है, जैसे ही आप उसको खोलते हो उस गेट को, आप एंटर होते हो उस घर में, नए घर में, या आप कहीं चले जाते हो चार पाँच दिन के लिए, तब भी आपने देखा होगा वो घर अंदर से इतना ज़्यादा गंदा हो जाता है, जाले जाले लग जाते हैं, धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा घर में हो जाती है। बट ये सच आपको पता है, क्यों पता है? आप उस घर के मालिक हो। वैसे ही ये आपका जो बॉडी है, आपकी सोल है, आपको पता है कि आप मुस्कुरा ज़रूर रहे हो बट अंदर से आप दुखी हो, अंदर से बहुत ज़्यादा परेशान हो, सामने वाले को सिर्फ जता रहे हो, सामने वाले को सिर्फ दिखा रहे हो कि मैं बहुत खुश हूँ, मैं अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा खुश हूँ, मेरी फैमिली बहुत अच्छी है, मैं अपनी लाइफ में हमेशा खुश रहता हूँ, सिर्फ दिखावा कर रहे हो, बट आप अंदर से ये बात को बहुत अच्छे से जानते हो कि मैं खुश नहीं हूँ। और ये ट्विन फ्लेम के साथ होता ही होता है, एक फेक स्माइल के साथ जीते हैं, एक इल्यूज़न में जीते रहते हैं अवेकनिंग से पहले। बट जैसे जैसे आप अवेकनिंग में आते हैं, आपकी हर एक लेयर आपके ऊपर से उतरने लगती है, आपको ट्रिगर मिलते हैं, आपकी सोल पर्जिंग होती है, आपकी इमोशनल पर्जिंग होती है, जहां आपको समझ में नहीं आता है आखिर ये क्या हो रहा है। ये आपके साथ इसलिए होता है क्योंकि आपने जो अभी तक अपने ऊपर लेयर्स चढ़ा ली हैं, जिस नेगेटिविटी को आपने अपने अंदर आ, भर रखा है या जो वुंड्स हैं आपके, वो कहीं ना कहीं रिलीज़ होना स्टार्ट हो जाते हैं। और इस टाइम में आपको इनर वर्क करना बहुत ज़रूरी होता है। और इनर वर्क में आपको बहुत से इनर वर्क करने होते हैं, जैसे सबसे पहले चक्रास मेडिटेशन, जो कि मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ अपनी प्रीवियस वीडियो में, ठीक है। और आपको inner D M D F balance करना बहुत ज़रूरी होता है, प्लस मिरर एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी होती है, डीएनए हीलिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। और कर्मा क्लिनजिंग जो कि बहुत बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है, क्योंकि कर्मा इस धरती पर आकर हम ज़रूर कुछ ना कुछ बुरा भी करते हैं और अच्छा भी करते हैं, ठीक है। हो सकता है हमें अच्छा याद रहे, बुरा भूल जाएं, या हो सकता है हमें बुरा याद रहे, अच्छा हम भूल जाएं, जिसकी वजह से हम बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, डिस्टर्ब रहते हैं, ठीक है। पास्ट ट्रॉमा सरफेस होते हैं, चाइल्डहुड ट्रॉमा सरफेस होते हैं, बहुत चीज़ें सरफेस होना स्टार्ट हो जाती है जिसकी वजह से हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो ये सब चीज़ें आपसे तभी रिलीज़ होंगी, आपसे तभी दूर होंगी जब आप इनर वर्क करेंगे। और इनर वर्क आपका meditation, chakras, DNA healing, light language, karma cleansing, ये सब चीज़ें होती हैं, ना कि ये चीज़ें होती हैं आपका क्रिएटिविटी, आपकी एजुकेशन, आपका स्टडी, आपका ट्रैवलिंग, आपका हैप्पीनेस, ये सब चीज़ें आउट वर्ल्ड की होती हैं। मतलब इनर वर्ल्ड आपका, आपकी बॉडी, आपके अंदर आखिर क्या चल रहा है। जब तक आप अंदर बैलेंस नहीं होगे, आप खुद में बैलेंस नहीं होगे, आप ये सब चीज़ें बैलेंस नहीं कर सकते हैं। आपका स्टडी में मन नहीं लगेगा, आपका एजुकेशन बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होगा, आपका करियर बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होगा, मनी को लेकर बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होंगे आप, क्रिएटिविटी साइड आपकी बिल्कुल बेकार होगी या बिल्कुल एक तरीके से आपके अंदर ही हिडन होगी, क्योंकि वो कहीं ना कहीं निगेटिविटी में दब चुकी है। आपको आपकी कोई क्रिएटिविटी साइड ही नहीं होगी, आप बिल्कुल एकदम ऐसा समझो कि बिल्कुल ज़ीरो हो हर एक चीज़ में, हर एक एरिया में। आपको ऐसा लगेगा। क्यों लगेगा? क्योंकि आप अंदर से टूटे हुए हो, आपकी सोल में कहीं ना कहीं वुंड्स हैं, आपकी सोल में बहुत ही ज़्यादा टुकड़े हो रखे हैं। तो यहाँ पर सोल को हील करने के लिए, खुद से जुड़ने के लिए आपको इनर वर्क करना होता है। यहाँ पे डिवाइन फेमिनाइन, बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन, या मैं ये कहूँ सभी डिवाइन फेमिनाइन ऐसी होती हैं जिनके अंदर सेल्फ लव की कमी होती ही होती है। किसी के अंदर ज़्यादा हो सकती है, किसी के अंदर कम हो सकती है, ठीक है। और बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन ऐसी भी होती हैं जो फाइनेंशियली बैलेंस होती हैं, जॉब कर रही होती हैं, उनका करियर बैलेंस होता है, बट अवेकनिंग जब स्टार्ट होती है या अवेकनिंग के प्रोसेस में आती है, dark night of the soul चलता है, तो वो फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा वीक होने लगती हैं। जो आपका मनी का साइड है, ठीक है, जहाँ से आपको मनी आ रहा है, मनी के सोर्सेस हैं, वहाँ पे इम्बैलेंस आने लगता है, डिस्टर्ब होने लगता है। आपको मनी को लेकर बहुत ज़्यादा ज़्यादा प्रॉब्लम को फेस करना होता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें तभी बैलेंस होती हैं आउटर वर्ल्ड की जब आपका इनर वर्ल्ड अच्छा होता है। जब आप इनर वर्क करते हैं तो आपका आउटर वर्क भी बहुत अच्छा हो जाता है। मतलब इस थ्री डी वर्ल्ड में जो भी चीज़ें हैं, मटेरियल वर्ल्ड की जो भी चीज़ें हैं, वहाँ सब एरिया आपका बैलेंस होने लगता है। वो तभी होते हैं जब आपके लोअर चक्रास बैलेंस होने लगते हैं। लोअर चक्रास आपका रूट चक्रा हो गया, आपका सैक्रल चक्रा हो गया, आपका सोलर प्लेक्सस चक्रा हो गया, ठीक है, जो कि मटेरियल वर्ल्ड के बैलेंस को शो करते हैं, राइट।
और ट्विन फ्लेम जर्नी ऐसी जर्नी नहीं है कि आप सिर्फ स्पिरिचुअल हो जाओ तभी हैप्पी हो, या आप मटेरियल वर्ल्ड में ही फंसे रहो तो हैप्पी। आपको दोनों साइड बैलेंस करने होते हैं, अपना स्पिरिचुअल वर्ल्ड भी, आपको अपना मटेरियल वर्ल्ड, मतलब दोनों में बैलेंस हो गए तभी आप इस जर्नी में आगे बढ़ सकते हो, तभी आप मान सकते हो कि आप बैलेंस हो। आपको हर एक एरिया बैलेंस करना होता है। मेंटली भी बैलेंस होना ज़रूरी है, फिजिकली भी बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है, इमोशनली भी बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है, स्पिरिचुअली और फाइनेंशियली भी आपको बैलेंस होना बहुत बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। और खुद से कनेक्ट हो जाना, मतलब सोल बॉडी माइंड एक दूसरे से जब कनेक्ट हो जाते हैं, आप खुद से कनेक्ट हो जाते हो, आपको खुद फील होने लगता है कि अब आप बैलेंस हो, आपका आपसे कनेक्शन बहुत अच्छा हो चुका है। जब आपका खुद से कनेक्शन अच्छा होने लगता है, आपका आउटर वर्ल्ड में जो भी लोग हैं, आपके थ्री डी वर्ल्ड में जो जो भी रिलेशनशिप हैं या जो भी आपके आसपास के लोग हैं, उन लोगों से आपके रिलेशनशिप अच्छा होने लगता है, आपके मनी प्रॉब्लम दूर होने लगती है, आप फाइनेंशियली ग्रोथ करने लगते हो, मेंटली फिजिकली इमोशनली बैलेंस होने लगते हो, क्योंकि आपने अब इनर वर्ल्ड को अपना बैलेंस कर लिया, ठीक है। यूनिवर्स जो है आपके अंदर ही है, सब कुछ आपके अंदर है, बस खुद को खोजने की ज़रूरत है। दूसरों में जब तक कमियां निकालते रहेंगे, दूसरों को देखते रहेंगे, तब तक आप कभी खुश नहीं रह पाएंगे। जिस दिन आप अपने अंदर झांक लेंगे, जिस दिन आप खुद को देख लेंगे, आपको समझ में आ जाएगा कि सामने वाला गलत नहीं है, गलत तो हम ही हैं। सामने वाला तो पर्सन बिल्कुल ठीक है, सामने वाला हमारे कमियों को दिखा रहा है और सामने वाले को तो हमें थैंकफुल रहना चाहिए सामने वाले के लिए, क्योंकि वो कहीं ना कहीं हमारी कमियां बता रहा है। और ट्विन फ्लेम जर्नी में ऐसा होता है, हमारे काउंटर पार्ट हमारी कमियों को बताते हैं, हमारे फैमिली वाले हमारी कमियों को बताते हैं, हमारे फ्रेंड्स हैं जो हमको कम, हमारी कमियों को बताते हैं। तो कोई ना कोई जर्नी में आपको ट्रिगर देता ही रहेगा। स्पेशली सबसे ज़्यादा जो ट्रिगर मिलते हैं वो आपके काउंटर पार्ट और आपकी फैमिली से ही मिलते हैं। और अगर देखा जाए तो सिर्फ आपके काउंटर पार्ट ही हैं जो आपकी डीप सोल में, डीप सोल के जो भी वुंड्स है वो सरफेस पर लाते हैं। आपको लगता है कि आप में कोई कमी नहीं है, बट जैसे ही आपके काउंटर पार्ट आपके सामने आते हैं, आपको एक आईना दिखा दिया जाता है कि देखो आपके अंदर क्या-क्या कमियां हैं, राइट। तो इन सब चीज़ों को बैलेंस करने के लिए जो अभी-अभी आई हैं डिवाइन फेमिनाइन, ज़्यादा हैवी इनर वर्क ना करके हल्का फुल्का इनर वर्क करें। तो उसमें सबसे पहला आपका चक्राज मेडिटेशन है, जो कि प्रीवियस वर्ड वीडियो में है, आप जाकर देख सकते हो। प्लस आपको कर्मा क्लेंजिंग भी है, प्लस आपका इनर डी एम डी एफ भी है और लाइट लैंग्वेज भी है। अगर आप अभी अभी अवेकनिंग में आए हो तो ये आप चार पांच चीज़ें करते हैं तो आपकी सेवेंटी से एट्टी परसेंट आपकी हीलिंग हो जाएगी, ठीक है।
और मिरर एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी होती है, उसको भी करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, आप उस वो वीडियो भी जाकर देख सकते हैं। ये सब चीज़ें अगर आप करती हैं तो हंड्रेड परसेंट आप एट्टी से नाइन्टी परसेंट तो हील हो ही जाओगे, ठीक है। तो जिनका ये कमेंट था, ये रिक्वेस्ट थी कि मैम इनर वर्क क्या होता है, कैसे करना है, वो मैंने आपको बता दिया है, उसको आप करिए, ठीक है। आप खुद देखेंगे आपके अंदर चेंजेस आना स्टार्ट हो गए हैं, आप बैलेंस होना स्टार्ट हो गए हो। आप ये सब चीज़ें करोगे तो डरना नहीं है, क्योंकि निगेटिविटी सरफेस होती ही होती है और जब तक निगेटिविटी रिलीज़ नहीं होगी तब तक आप पॉजिटिविटी को फील नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो आप इन सब इनर वर्क में ये सब चीज़ें कीजिए और आप देखेंगे कि आप जर्नी में धीरे-धीरे बैलेंस हो रहे हो, अपनी जर्नी में आगे बढ़ रहे हो, ठीक है। तो ये था इनर वर्क के ऊपर वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।